कटनी से फिर एक रिश्वत का मामला सामने आया है पेडित किसान ने जन सुनवाई में पतवारी के उपर रिश्वत का आरोप लगाया है पीडिक का कहना है उसने पाँच हजार रुपए दे चुके हैं लेकिन और उससे एक हजार की मांग की जा रही है जिसकी शिकायत लेकर वे जन सुनवाई में आया है करटनी कलेक्टर कारियारे में मंगलवार के दिन जन सुनवाई में ग्राम पड़री रहवासी गणेश प्रसाद गाड़री अपनी शिकायत लेकर आया था और वह परिशान होकर ऐसी शिकायत लेकर पहुंचता है उसके बावजूद भी ऐसे लोगों के ऊपर कारवाई करने में परहिच किया जाता है हाल ही में करनी के ऐसे बरश्टाचार में लिपते कई मामले उजागर हो चुके हैं उस मामले में जवर्पूर लोका एक दोरा कारवाई की गई थी मगर इसके बाद भी उच्च पद पर बैटे ऐसे बरश्टाचारियों की ऊपर कारवाई होने में विलम बक्यों होता है यह समझ के पर यह है जबकि एक पीडित की सान हाथों पर शिकायत लेकर स्वयम जनसुनवाई में पहुंचता है और पीडित अपने उपर हुई आप बीती जनसुनवाई में रखता है जो मध्यबदेश के मुख्या की बनाई गई जनसुनवाई है जिससे पीडितों को इसकाला मिल सके उसके बावजूर पीडित मीडिया के सामने अपने शिकायत रखता है जिससे उसे न्याय मिल सके और मेरे से दादुराम पड़ायल द्वारा पांच रिया रुपए नगत लिया गया है छिपाकर नोटों किताब के अंदर किताब और दस रियार की मांग और की जा रही है नहीं कनने पर बूल रहे हैं कि तुमको हम देख ली में मैंने कलेक्टर के यहां दिया और अपना तरस प्रम। वार अबर बूल रहे हैं किली इन पेलने बडर वर रहे हैं किताब अवर रहे हैं कि तुमकोष ए रहे हैंग प्रम। झुमझाज खूटे लगत चाछिए अटा किताब चापनिंट कि पर पीज़ फचिशंपए उनुर्य को विस फुम स्टिए किता लगत पर जिए निए प्रेमिर जिल्बेस्ट इनिवर्सिटी रबिंदानाथ तेगों उनिवर्सिटी आप देख रहे हैं दखल निवर्सिटी